दोस्तों, राहुल गांधी की तरफ से भारत जोड़ो यात्रा निकाली गई है। जैसा कि आप सभी को पता है कि भारत जोड़ो यात्रा चल रही है, लेकिन BJP की तरफ से इस यात्रा को भारत तोड़ो यात्रा का नाम दिया है कि जो राहुल गांधी है वो भारत तोड़ने के लिए यात्रा निकाले, क्योंकि कोई भारत टूटा ही नहीं है तो जोड़ेंगे किस लिए, इसलिए भारत तोड़ो यात्रा नाम दिया गया। और इसी तरीके की बातें पूरे भाजपा और भाजपा आईटी सेल के जरिए फैलाने की कोशिश की गई। लेकिन अब देखिए दोस्तों कि भारत जोड़ो यात्रा से भाजपाइयों में कितना हड़कंप है, कितना डर है, कितना खौफ है कि भारत जोड़ो यात्रा पर हमले करवाए जा रहे हैं, लोगों को पीटा जा रहा है, लोगों को मारा जा रहा है, जो इस यात्रा से जुड़ रहे हैं, जो कांग्रेस के कार्यकर्ता हैं, उन पर हमला हो रहा है। एक तस्वीर, एक वीडियो आप देखिए उत्तर प्रदेश से निकलकर सामने आ रही है, जब राहुल गांधी के समर्थन में राहुल गांधी के सपोर्टर्स, राहुल गांधी के चाहने वाले निकले, तो तब उत्तर प्रदेश में कैसे एक गुट ने इस पर हमला किया है। ये वीडियो भारत समाचार की तरफ से भी जो है ट्वीट किया गया है और लिखा गया है कि कैसे जो है भारत जोड़ो यात्रा पर हमला हुआ है, जिसमें कई लोग, कई कार्यकर्ता घायल हो गए गंभीर रूप से। कौशाम्बी का है ये भारत जोड़ो यात्रा, जहां पर कांग्रेस की भारत जोड़ो यात्रा में लाठी डंडे चले। प्रांतीय अध्यक्ष अजय राय के नेतृत्व में निकाला गया था ये जुलूस, लेकिन यात्रा में शामिल दो पक्ष में आपस में कहा सुनी हुई और मारपीट में कई कांग्रेस कार्यकर्ता जो है वो घायल हो गए। जुलूस में शामिल लोगों ने झगड़े को कराया शांत। इस तरीके का हेडलाइन जो है ये भारत समाचार की तरफ से ट्वीट करते हुए बताया गया है कि मारपीट का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। कोखराज थाना इलाके के भरवाही चौराहे का ये मामला है, जहां पर ज़बरदस्त तरीके का जो है दोस्तों मार पिटाई देखने को मिल रहा है, जो कांग्रेस का भारत जोड़ो यात्रा है। इससे पहले भी आपको याद होगा कर्नाटक में भारत जोड़ो यात्रा पर हमला किया गया था और जो है वो क्या कहते हैं कि गाड़ी पर हमला किया था, शीशा तोड़ दिया गया था, जो टेम्पू था उसके पोस्टर बैनर तोड़ दिए गए थे। सब कुछ जो है भारत जोड़ो यात्रा के दौरान देखने को मिला। और ऐसा ही ठीक मामला जो है ये उत्तर प्रदेश के कौशाम्बी ज़िले में देखने को मिल रहा है, जहां पर भारत जोड़ो यात्रा निकली लेकिन उसको तोड़ने की पूरी कोशिश की गई। अशोक केशरवानी लिखते हैं कि कौशाम्बी में कांग्रेस पार्टी की जो भारत जोड़ो यात्रा के दौरान जमकर मारपीट हुई, जमकर लाठी डंडे चले और कार्यकर्ता मारपीट में कई लोग जो हैं वो घायल हो गए हैं कांग्रेस के। और प्रदेश अध्यक्ष रॉय के सामने ये सारे मारपीट की जो तस्वीरें हैं वो नज़र आई है। जो अध्यक्ष हैं कांग्रेस के उत्तर प्रदेश के, उनके सामने ये तमाम चीज़ें जो है तस्वीरें नज़र आई है। तो ये सब कुछ नज़र आ रहा है भारत जोड़ो यात्रा से दोस्तों, जहां पर मारपीट का सिलसिला जो है थमने का नाम नहीं लिया जा रहा है। आगे एक और पेज है सर्किल समाचार, वो लिख रहा है कि कांग्रेस पार्टी की भारत जोड़ो यात्रा के दौरान कौशाम्बी में जमकर लाठी डंडे चले, लात घूसे चले, कई कार्यकर्ता जो हैं वो घायल हो गए हैं। इस खबर को छापा गया है यहाँ के लोकल अखबार के जरिए कि जमकर लात घूसा चला है, सर्किल समाचार ने लिखा है इस पर। इस पर खबर लिखा है कि कैसे जो है यूपी के कौशाम्बी ज़िले में इस तरीके की तस्वीरें नज़र आई, जहां पर भारत जोड़ो यात्रा में कार्यकर्ताओं को ज़बरदस्त तरीके से पीटा गया है। जितना हो सकता है उतना लात घूसा चला है, मारपीट हुआ है, लाठी डंडे चले हैं ताकि जो लोग हैं वो उठकर बैठ ना सके। इस बर्बरता के साथ इस तस्वीर में, इस वीडियो में नज़र आ रहा है कि बहुत ज़्यादा बर्बरता हुई है दोस्तों और मारपीट हुई है। खैर, BJP के लोग कहते हैं कि हम जो हैं देश को जोड़ते हैं, कांग्रेस तोड़ रही है। लेकिन यहाँ पर यह आरोप कांग्रेस वालों की तरफ से लग रहा है कि BJP वालों ने हमला किया है, BJP वाले जो है नहीं चाहते हैं कि राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा सक्सेस हो, नहीं चाहते हैं कि भारत जोड़ो यात्रा में लोग आएँ, लोगों का जुड़ाव हो और BJP का सुपड़ा कैसे साफ हो रहा है इस यात्रा करने से। ये रिजल्ट आपको अभी कुछ ही दिन पहले मालूम हुआ था कि गुजरात छोड़कर BJP बाकी हर वो राज्य हारी है जहां पर BJP का गढ़ माना जा रहा था, BJP की ज़बरदस्त तरीके की पकड़ थी और जनता का साथ, जनता का सपोर्ट कह रहे थे कि मिलने वाला है, लेकिन उन तमाम राज्यों से BJP को नकारा गया। तो यही वजह रही है कि BJP को 2024 का डर शायद सता रहा है, क्योंकि राहुल गांधी की यात्रा ज़बरदस्त तरीके से रिस्पॉन्स दे रही है और राहुल गांधी की एक छवि जो है वो इस यात्रा से बेहतरीन छवि बनते हुए निकल रही है, जिसको पप्पू और ना जाने क्या-क्या पूरे IT cell, पूरे BJP के लोगों ने बनाने की कोशिश की थी कि राहुल गांधी पप्पू है, राहुल गांधी जो है वो किस तरीके से लोगों को गुमराह करते हैं, युवराज है, राजकुमार है, ये तमाम नाम दिए गए थे। लेकिन वही युवराज, वही राजकुमार जब कई महीने से सड़कों पर चल रहा है, कई महीने से सड़कों पर पैदल यात्रा कर रहा है, तो इससे BJP को कहीं ना कहीं डर ज़रूर सता रहा है कि असर तो हो रहा है। जो जनता का जुड़ाव है वो साफ तौर पर दिख रहा है कि कुछ तो गड़बड़ है दया, क्योंकि जो विकास की बात कही गई थी, जो जनता से भरोसा मांगा गया था BJP को लेकर कि आप हमें भरोसा दीजिए, आप हमें वोट दीजिए, आप हमें सरकार में बैठाइए, सत्ता में बैठाइए, उसके बाद हम कांग्रेस के सारे भ्रष्टाचार को ख़त्म करेंगे, कांग्रेस के जो लोभ है उसको ख़त्म करेंगे, परिवारवाद को ख़त्म करेंगे। लेकिन परिवारवाद तो ख़त्म नहीं हुआ, BJP का उल्टा परिवारवाद और ज़्यादा शुरू हो गया है। हर जगह पर BJP के बड़े-बड़े नेता, मंत्री का परिवारवाद प्रेम तो आपके सामने ही है, इसको बताने की ज़रूरत पड़ेगी मुझे नहीं पड़नी चाहिए, क्योंकि आप भी देख रहे हैं परिवारवाद किस हद तक है, चाहे वो गृह मंत्री हों या फिर अनुराग ठाकुर हो, प्रवेश वर्मा हो, ये तमाम जो लोग हैं, राजनाथ रक्षा मंत्री, इन तमाम लोगों के नाम ले लीजिए जो कि बड़े मंत्रियों में से इनका नाम शुमार होता है, उनका परिवारवाद कैसे सर चढ़कर बोल रहा है। लेकिन फिर भी BJP अपने ऊपर, मैं कहती हूँ ना कि अपने ऊपर कुछ भी एप्लीकेबल नहीं करती, अपने ऊपर कुछ अप्लाई नहीं करती। ये अप्लाई वहाँ होता है जहाँ पर राजकुमार और शहंशाह और ना जाने क्या-क्या शब्दों से कांग्रेस को घेरने की कोशिश की जाती है, लेकिन वही कांग्रेस जब BJP के हर वो वार को, हर वो बात का पलटवार करती है तो तस्वीरें कुछ अलग सी नज़र आती है। दोस्तों, आपको एक और जानकारी दे दें कि कांग्रेस की जो भारत जोड़ो यात्रा है वो ऐसी एक और अभियान जो है कांग्रेस की तरफ से चलाई जाएगी। इसकी जानकारी सत्य हिंदी की तरफ से दी गई और कहा जा रहा है कि भारत जोड़ो यात्रा तमिलनाडु से चलकर राजस्थान पहुंची और कांग्रेस ने लोगों को जोड़ने के लिए एक और अभियान शुरू करने की योजना बना ली है। भारत जोड़ो यात्रा का भी जम्मू कश्मीर पहुंचना बाकी है और समझा जा रहा है कि 26 दिसंबर को श्रीनगर में इस यात्रा का समापन होगा और इस दिन राहुल गांधी गणतंत्र दिवस के अवसर पर तिरंगा झंडा फहरा सकते हैं। और इसी 26 जनवरी से कांग्रेस हाथ से हाथ जोड़ो अभियान शुरू करने वाली है। एक और अभियान होगा जो आखिर इस अभियान का असर क्या होगा, क्या भारत जोड़ो यात्रा की इस असर से पूरे देश को कुछ अच्छा विकल्प मिलेगा, ये तमाम चीज़ें जो है लोग अंदाज़ा और अनुमान लगा रहे हैं कि क्या इस तमाम यात्रा की वजह से राहुल गांधी का जो मकसद है वो पूरा होगा या नहीं होगा, ये तो वक्त ही बताएगा। लेकिन फ़िलहाल जो है भारत जोड़ो के साथ साथ एक और यात्रा जो है वो शुरू हो सकती है। दोस्तों, इस पूरे रिपोर्ट को लेकर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या राय है, हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। साथ ही साथ The Nation को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।